Hey guys and welcome back to our channel friends, कैसे हैं आप सभी? गाइज मेरा नाम है मयंक एंड आज की इस वाली वीडियो में हम लोग एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं दोस्तों four reasons not to buy Classic 350 next generation in 2023। Guys आज से एक या डेढ़ महीना पहले मैंने आप लोगों के लिए वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आप लोगों को 5 से 7 रीजन ऐसे बताए थे क्यों आप लोगों को classic 350 next generation 2023 में नहीं खरीदनी चाहिए। फिलहाल आज की इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को आज एक पार्ट 2 इसका जो बनाने जा रहा हूं इस वाली वीडियो का आज एक डेढ़ महीने बाद, और आप लोगों को 3 से 4 इसके डिसएडवांटेजेस आप लोगों को बताऊंगा मैं क्यों आप लोगों को इसको नहीं खरीदना चाहिए 2023 में। अब दोस्तों अब आप लोग ये समझेंगे कि मैं रॉयल एनफील्ड से चिढ़ता हूं या मैं classic 350 की जो बुराइयां कर रहा हूं और कोई मेरे पे वीडियो नहीं बनाता हूं, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। Just for your kind information मैं आप लोगों को एक चीज़ बता भी देता हूं, मैं खुद एक रॉयल एनफील्ड ओनर हूं एंड मैं खुद एक रॉयल एनफील्ड लवर हूं एंड मैं अपने खुद एक रॉयल एनफील्ड की जो बाइक है वो बुलेट 350 ऑन करता हूं, ठीक है। तो प्लीज़ ये मत सोचना कि मैं रॉयल एनफील्ड से चिढ़ता हूं या पसंद नहीं करता हूं। काफ़ी लोगों की कमेंट्स आई थी कि भाई तुम रॉयल एनफील्ड के हेटर हो, ये हो ये हो, तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं खुद एक रॉयल एनफील्ड लवर हूँ एंड ऑन भी करता हूँ, ठीक है। एंड रही बात classic 350 की, तो देखिए दोस्तों मैंने इसकी अच्छाइयाँ भी आप लोगों को बताई हैं। अभी एक से दो हफ्ते पहले मैंने इसकी अच्छाइयाँ भी बताई हैं, एडवांटेजेस क्यों आप लोगों को 2023 में classic 350 next generation को खरीदना चाहिए। जितनी कम मैं आप लोगों को इसकी डिसएडवांटेजेस बताता हूं, उससे ज्यादा मैं इसकी एडवांटेजेस आप लोगों को बताता हूं कि क्यों आप लोगों को इसको खरीदना चाहिए। तो चलिए दोस्तों आज की जो वीडियो को ज्यादा लंबी रखने की कोशिश है मैं नहीं करूंगा, सिर्फ 4 आप लोगों को डिसएडवांटेजेस बता रहा हूं आज इस वाली वीडियो में क्यों आप लोगों को इसको नहीं खरीदना चाहिए। एंड जो चारों बताऊंगा वो दोस्तों मेरी खुद की अपनी पर्सनल होंगी, जो मेरे को इस वाली बाइक को देखने के बाद फील हुई है। तो दोस्तों चलिए करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट फटाफट से। एंड वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो कि दोस्तों इस वाली वीडियो को एक लाइक करना एंड चैनल पे आप लोग नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आप लोग आए हैं तो चैनल को जल्दी से जाकर सब्सक्राइब भी गाइस प्लीज कर दीजिए। चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट फटाफट से। दोस्तों सबसे पहले पॉइंट के बारे में बात करते हैं जो कि है इसका प्राइसिंग को लेके। दोस्तों ये बाइक आप लोग जो देख पा रहे हैं classic 350 next generation, ये एक बहुत ज्यादा ओवर प्राइस बाइक है दोस्तों 2023 की। अगर आप लोग दोस्तों 2023 में इसके जो अदर कॉम्पिटिटर्स आप लोग देखेंगे 350 सीसी सेगमेंट में जो भी आप लोगों को देखने को मिलते हैं या 300 सेगमेंट में आप लोगों को देखने को मिलते हैं, जैसे कि जावा हो गई, एसजी हो गई, या होंडा की कोई बाइक हो गई, या बेनेली की कोई बाइक हो गई, तो दोस्तों ये जो बाइक है ये बहुत ज़्यादा अपने जो प्राइजेस को लेकर हमेशा मार खाती है। ओवर प्राइस बाइक है दोस्तों बहुत ज़्यादा, काफ़ी लोगों को इसके प्राइजेस से पसंद नहीं आते हैं एंड हर कोई बंदा इस बाइक को अफोर्ड जो है वो नहीं कर सकता है। जब भी वाली बाइक दोस्तों लॉन्च हुई थी आज से 2 से 2.5 साल पहले, तब इस बाइक के जो प्राइजेस है दोस्तों वो बिल्कुल परफेक्ट थे। इस बाइक के सब कह रहे थे कि प्राइजेस है वो काफ़ी बढ़िया हैं, लेकिन तब इस वाली बाइक को लोग नहीं खरीद रहे थे क्योंकि इस बाइक में से दोस्तों जो किक है वो हटा दी गई थी। एंड उस टाइम लोगों के मन में था कि भाई किक नहीं है, बाइक में किक नहीं है तो हम नहीं खरीदेंगे, लेकिन उस टाइम इसके प्राइजेस जो थे दोस्तों वो काफ़ी बढ़िया थे। अब इसके जो प्राइजेस है दोस्तों वो काफ़ी सारे लोगों को अच्छे नहीं लगते हैं, लेकिन अब बाइक लोगों को अच्छी लगने लग गई है, ठीक है। अब जो लोगों को इस बाइक को देखने का नजरिया है वो बदल चुका है, ठीक है दोस्तों। तो अब आप लोगों को जो बाइक पसंद आने लग गई है, लेकिन अभी जो इसके प्राइसेस है वो काफी ज्यादा बढ़ चुके हैं। सेकंड पॉइंट है मेरा, इसके इंजन से दोस्तों आप लोगों को एक साउंड देखने को मिलेगी जब आप लोग इस बाइक को थोड़े सा हाई स्पीड पे चलाएंगे। दोस्तों इस बाइक की जो साउंड है, मैं मानता हूं कि काफ़ी बढ़िया साउंड है, काफ़ी प्योर आप लोगों को डीप एक हैवी बेस साउंड आप लोगों को देती है। आप लोगों को हल्का हल्का थंप भी देखने को मिलता है इसकी साउंड में। लेकिन दोस्तों जैसे ही आप, आप इसको हाई स्पीड में लेके जाएंगे, आप इसको 80-90 की स्पीड आप लोग क्रॉस करेंगे तो दोस्तों आप लोगों की जो बाइक है वो काफ़ी ज़्यादा शोर मचा देगी। दोस्तों इसके इंजन से ऐसा लगता है कि साउंड आ रही है आगे से, एंड वो काफ़ी अनोइंग सी साउंड होती है एंड वो काफ़ी ज़्यादा बेकार लगती है दोस्तों। ऐसा लगता है कि पीछे से इसका साइलेंसर वगैरह जो फट चुका है, ठीक है, फटे हुए साइलेंसर वाली आवाज़ ही कभी कभार दोस्तों निकालती है एंड वो आवाज़ जो है दोस्तों वो इंजन से आती है बाइक के, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूं अपने तीसरे पॉइंट के बारे में तो हमारा थर्ड पॉइंट होगा, ये बाइक दोस्तों सबके लिए नहीं है। This bike is not for everyone in terms of pricing, in terms of physique, in terms of riding quality, ठीक है। अब दोस्तों मैं इन तीनों का आप लोगों को जवाब दो देता हूं, तीनों जो मैंने आप लोगों को पॉइंट्स बताए हैं। प्राइसिंग को लेकर मैं आप लोगों को फर्स्ट पॉइंट में क्लियर कर चुका हूं कि भाई सबके लिए नहीं है, बहुत महंगी बाइक है, हर कोई इस बाइक को अफोर्ड नहीं कर सकता है, ठीक है। सेकंड चीज है दोस्तों नॉट फॉर फिजिक। अगर आप लोगों की हाइट दोस्तों काफ़ी कम है, यानी कि आपकी height four eight, four nine, five, five point two, five point three, five point four, अगर आपकी हाइट इतनी कम अगर आप लोगों की हाइट है तो आप लोगों को इस वाली बाइक को चलाने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। आप लोग इस बाइक को ईजीली एंड कंफर्टेबली राइड नहीं कर पाएंगे, ठीक है दोस्तों। एंड इसी के साथ साथ अगर आप लोग काफ़ी ज़्यादा स्किनी हैं, काफ़ी पतले हैं आप लोग हैं, तो आप लोगों को ये वाली बाइक थोड़ी सी अनकंफर्टेबल जरूर दोस्तों जरूर लगेगी, ठीक है। ये बाइक है दोस्तों काफ़ी बल्कि लोगों के लिए, काफ़ी आप लोगों की हाइट अगर अच्छी खासी है, टॉल पीपल जो लोग होते हैं उनके लिए वाली बेसिकली जो बाइक है दोस्तों वो है। एंड थर्ड पॉइंट मैंने आप लोगों को बताया राइडिंग पोस्चर। गाइस ये बाइक उन लोगों के लिए नहीं है जो सिटी राइड के लिए कोई बाइक ढूंढ रहे हैं, ठीक है। आप लोगों की अगर राइडिंग क्वालिटी है, लोकल में चलाना बाइक को, लोकल आप लोगों को घूमना है, आप लोगों को हैवी ट्रैफिक में अगर आप लोग ट्रैवल करते हैं, काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होता है आपके एरिया में, तो आप लोग इस बाइक को दोस्तों आसानी से नहीं चला पाएंगे, क्योंकि काफ़ी बड़ी हैवी बाइक है एंड काफ़ी ज़्यादा जो आप लोगों को जो इंजन है इसका हीट करता है, तो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हीटिंग प्रॉब्लम भी आप लोगों को देखने को मिलेगी इस बाइक के अंदर, ठीक है। तो सबके लिए वाली बाइक दोस्तों नहीं है, ठीक है। एंड हमारा जो फोर्थ एंड लास्ट पॉइंट है आज की वीडियो का दोस्तों वो है लॉन्ग वेटिंग पीरियड। गाइस इस बाइक के ऊपर आप लोगों को 2023 में आज भी एक महीने से कम का वेटिंग पीरियड आप लोगों को देखने को नहीं मिलता है। मिनिमम वन मंथ है, मैक्सिमम ढाई मंथ की आप लोगों को वेटिंग जो है इस बाइक के ऊपर देखने को मिलती है दोस्तों। कहीं कहीं जगह आप लोगों को दोस्तों हैंड टू हैंड भी मिल जाती है, जिन लोगों का, जिन शोरूम्स का जो स्टॉक है वो नहीं खत्म हो रहा होता तो आप लोगों को हैंड टू हैंड भी दे सकते हैं अगर कोई उनके पास स्टॉक खड़ा हुआ है तो। अदरवाइज दोस्तों अगर आप लोग इस बाइक को लेने जाएंगे, बुकिंग कराने आप लोग जब जाएंगे, तो आप लोगों को एक महीने से पहले वाली बाइक की डिलीवरी जो है दोस्तों 2023 में नहीं मिलने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे मेरे पॉइंट्स जो कि मैंने आप लोगों को फटाफट से अपने चार पॉइंट्स आप लोगों को बता दिए हैं, why not to buy Classic 350 next generation in 2023। तो आप लोग मेरे को कमेंट्स करके बता सकते हैं आप लोगों को बाकी और भी क्या इसमें पॉइंट्स ऐड करने हैं या आप लोगों को आज की पॉइंट्स कैसे लगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं कल शाम छह बजे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।